हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S22 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन अपने आप ही टच होने लगता है, यानी कि ऑटो टच करने लग जाता है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पर टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। और रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों आप, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए आपके मोबाइल फोन में आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है ना, उसे आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं है तो उसे आपको कैसे चेक करना है। देखिए सबसे पहले आपको फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को अगर आप उंगली से दबा के रखेंगे तो आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है। इस छोटे से पेज में ये कोने में जो सर्कल के अंदर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज पे कैच करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो ये क्लियर डेटा का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको है ना पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर डेटा पे टैप करना है। तो आपका ये छोटा सा पेज आता है, इसमें आपको डिलीट पे टैप करना है, तो आपका ये डेटा और ये कैच इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपके मोबाइल फोन में जितने भी जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को अपडेट करना है, जो ऐप आपके अपडेट नहीं है। इसके लिए आपको फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में सबसे ऊपर प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना है। यहाँ पर एक पेज ओपन होगा, इसमें मैनेज ऐप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको डाउनलोड ये जो सी डिटेल सी डिटेल पे आपको टैप करना है। ठीक है, तो आपको ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपके वो सभी ऐप आपके दिखाई देंगे जो ऐप आपके अपडेट नहीं है। तो इन सभी ऐप्स को अपडेट करना है अपडेट ऑल पे टैप करके। ठीक है, इससे आपके फोन के ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन की स्क्रीन के ऊपर जो टेम्पर कार्ड आप चढ़वाते हैं ना, इस टेम्पर कार्ड को एक बार जो है आपको चेंज करवा लेना है। ठीक है ना, तो इससे भी आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है, फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए।
दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका फ़ोन ऑटो टच कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।